हाय फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है रोगी को जानने योग्य आवश्यक जानकारी। सबसे पहले अगर शरीर में कोई भी समस्या होती है तो बिना देर किए डॉक्टर का परामर्श लेना चाहिए। आप जितना अधिक समय लगाते हैं, उतना ही अधिक समय बीमारी को लक्षण के बढ़ने के लिए मिल जाता है। अर्थात जल्द इलाज करा लेने से रोगी के ठीक होने के आसार बढ़ जाते हैं। सेकंड, डॉक्टर से मिलने पर अपने सारे लक्षणों को पूरी तरह से खुलकर बताना चाहिए। कुछ लोग कुछ लक्षणों को हल्के में लेकर छिपा लेते हैं, जिससे उस मरीज की पूरी तरह से तकलीफ में आराम नहीं हो पाता है। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं या लक्षणों को भूल जाते हो तो याददाश्त के तौर पर लक्षणों को किसी एक जगह नोट कर कर रख लेना चाहिए और अपनी पूरी समस्या बताना चाहिए। थर्ड, डॉक्टर के द्वारा अगर कोई खून संबंधी, पेशाब संबंधी कोई भी अन्य तरह की जांच कराई जाती है तो वह जल्द ही करा लेना चाहिए ताकि अपने चिकित्सक को जल्द से जल्द रिपोर्ट की जांच कराई जा सके और उनकी सलाह के अनुसार कार्य किया जा सके। फोर्थ, दवाइयों को सही तरीके से सही समय पर ही लेना चाहिए चिकित्सक के परामर्श के अनुसार, और दवा खत्म होने के पश्चात पुनः अपनी स्थिति का चिकित्सक के द्वारा इलाज लेना चाहिए या चिकित्सक की सलाह लेना चाहिए। फिफ्थ, डॉक्टर की परामर्श के अनुसार परहेज भी करना चाहिए, सावधानी भी रखना चाहिए। अलग अलग रोगों के हिसाब से अलग अलग तरह के परहेज होते हैं। उदाहरण, तेल, मिर्च, मसाला, नमक, दूध, खटाई इत्यादि, जैसा कि डॉक्टर के द्वारा आपको बताया जाता है उस तरीके से आप परहेज कर सकते हैं। किसी भी तरह के नशीले पदार्थों का सेवन, गुटखा, तंबाकू, सिगरेट, इनका सेवन नहीं करना चाहिए। सिक्स, एक अच्छा वातावरण मेंटेन करना चाहिए। शुद्ध ताजी हवा, उबला पानी पीना और अच्छे पोषक तत्वों से भरपूर भोजन को लेना चाहिए। स्वच्छता का ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा अपनी दिनचर्या में एक्सरसाइज, योगा, साइकिलिंग ये सब भी डॉक्टर की सलाह के अनुसार किया जा सकता है।
फिजिकली स्वास्थ्य के अलावा मेंटल स्वास्थ्य भी बहुत ज़रूरी होता है। इसके लिए हमें अपने पसंदीदा कार्यों को करना चाहिए। अपनी लाइफस्टाइल में मनोरंजन संबंधी गतिविधियाँ शामिल करनी चाहिए। दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए और आगे आने वाले वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।